Friends, ऐसा कई बार होता है कि हम insurance जब खरीदते हैं, insurance खरीदने के बाद में हमें ऐसा लगता है कि insurance company ने हमारे साथ किसी प्रकार का धोका किया है। ज़्यादा तर tax बचाने के लिए हम हरवड़ी में insurance ले लेते हैं और उस ताइम पे insurance agent जो हमें बताता है हम उसे मान लेते हैं बिना कुछ ज़्यादा सोचे समझें बाद में जब policy हमारे पास आती है तब हमें समझ में आता है कि हमारे साथ धोका हो गया है। तो अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके साथ में insurance करीदते वक्त धोका हुआ है तो आप insurance company के against में complain कर सकते हैं और आज मैं आपको पांच ऐसे अलग-अलग तरीके बताने जा रहा हूं जिसकी मदद से आप insurance company के खिलाफ complain कर सकते हैं। क्रेंट्स मैं हूँ c.a.hevend और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल सरल पनाइड वीडियो को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि कोई भी वीडियो आपका मिस्ट नहों तो आई आप जानते हैं कि वह पांस तरीके सबसे पहले हमारे को जो शुरुवात करनी है वह हमें इंशरेंस कंपनी के साथ गी करनी है जब हमारे को लगता है कि हमारे साथ किसी एजन ने या इंशरेंस कंपनी ने खुद धोका गिया है तो सबसे पहले हमारे को इंशरेंस कंपनी में ही एक रिटरन कंप्लेंट दाखि में तिना होता और अगर अग्या पर यांगर हुआ से आप से सड़ी नहीं टो आप सीधे के पास तीसा कि जिसा कि पॉ lång लूहरोल मैंने बताया किया आप के पास जा सकते हैं अगर कंपनी के सॉल्यूशन से आप साटिस्टाइड नहीं है तो IRDA को कंप्लेंट करने के आपके पास में दो ऑप्षेंज हैं एक तो इमेल के द्वारा आप कंप्लेंट कर सकते हैं दो नंबर हैं अलग-अलग पहला नंबर है 155255 और दूसरा टोलफ्री नंबर है 18004254732 टोलफ्री नंबर में अगर फिट से रिपीट करता हूं टोलफ्री नंबर है 18004254732 चौथा ओप्षेंज है आपके पास में www.igms.irda.gov.in एक बर फिर से रिपीट करता हूं इंटेग्रेटेड ग्रिवियांस मैंजमेंट सिस्टम IRDA का वेबसाइट है www.igms.irda.gov.in आप अपनी कंप्लेंट को यहां पर भी रेजिस्टर कर सकते हैं और जैसे ही आप अपनी कंप्लेंट रेजिस्टर करेंगे आपको एक रेफरेंस नंबर मिल जाएगा और लास्ट बट नॉट दी लिस्ट अगर आप इन चारों तरीके से सैटिस्फाइड नहीं हुए हैं तो आप लास्ट में सिविल कोर्ट में जाके अपनी कंप्लेंट दर्ज करा सकते हैं दोस्तों इंशरेंस कंपनी के खिलाफ अपनी शिकायत दर्ज कराने के लिए आपको दो बातों का ध्यान देना जरूरी है सबसे पहले आपको अपनी शिकायत इन्श리 कंपनी में ही दर्ज करानी है अगर इन्श리 कंपनी आपकी शिकायत नहीं सुनती है या फिर उन्होंने जो आक्षन लिया है उस से आप सैडिस्वाइड नहीं है तब आप बाकी चार ओप्षंस पर जा सकते हैं और दूसरी बात जो ध्यान देने की वह यह है कि इंटेगरेटेड ग्रिवियांस मनेजमेंट सिस्टम आया डिये का अपने पॉलोशी होल्डर को अपनी कंप्लेंट बीच में अमेंट करने की सुधा देता है तो इन दो बातों का ध्यान रखिएगा अपनी कंप्लेंट इंशरेंस कंपनी के ख पाइल करते हुआ